hello friends, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. Friends, आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ एक double colour knitting design जो कि बनाने में बहुत आसान है और दिखने में ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगती है। इस तरीके से इस डिज़ाइन की लुक है। यहाँ पर मैंने दो कलर का यूज़ किया है, आप चाहे इसे मल्टी कलर में भी बना सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से ये पर्ल वाली डिज़ाइन आती है। देखिए मोती की तरह ये उभर के आती है। बहुत ही सुंदर और आसान डिज़ाइन है। मैंने यहाँ पर इन दो कलर का यूज़ किया हुआ है। आप अपने मन चाहे किसी भी दो कलर में इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप बच्चों के, लेडीज़ के किसी भी प्रोजेक्ट पे डाल सकती है। सभी प्रोजेक्ट पे ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगेगी, जैसे कि कैप, cardigan, जैकेट, कोटी, sweater, टॉप, इस तरीके का प्रोजेक्ट आप बना सकती है। या फिर आप चाहे इसे न्यू बॉर्न बेबी सेट भी बना सकते हैं, जैसे कि हम सेट बनाते हैं बच्चों के लिए, पजामा, sweater, कैप, सॉक्स, इसमें भी आप इसको डाल सकती है। बहुत ही ईजी पैटर्न है। और ये जो डिज़ाइन है चार सिलाई की डिज़ाइन है। बस आपको चार सिलाई के बाद इसमें जगह चेंज करनी है और इन्हीं चार सिलाई को आगे रिपीट करते हुए जानी है। फ्रेंड्स, ये जो डिज़ाइन है सीधी साइड से स्टार्ट होती है। अगर बॉर्डर के बाद आपको फंदे बढ़ाने हैं तो आप उल्टे साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से आपकी डिज़ाइन स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ पर मैंने जो है इस डिज़ाइन को बनाने के लिए सैंपल के तौर पे थर्टी फाइव फंदे डाल लिए हैं, क्योंकि ये जो डिज़ाइन है ये और नंबर के फंदों पे अच्छे से एडजस्ट हो जाती है। आप अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से पहले फंदे डाल लीजिए और उसको काउंट करते जाइए कि आपके फंदे जो है और नंबर पे होने चाहिए। और नंबर मतलब तीन, पाँच, सात, नौ, इस तरीके से जो नंबर होते हैं उसमें आपके फंदे होने चाहिए, तो तभी आपकी ये डिज़ाइन अच्छे से एडजस्ट हो जाएगी किसी भी प्रोजेक्ट पे। चलिए देखते हैं इस डिज़ाइन को हम कैसे बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए ये जो मैंने बॉर्डर बनाई है वो एक सीधे एक उल्टे का बनाई है। आप अपने मन चाहे कि कोई भी बॉर्डर डिज़ाइन इसमें डाल सकते हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पर बॉर्डर के बाद बेसिक का रो मैंने बनाई है एक और ये दो, दो राउंड मैंने अपने बेस कलर से बनाई है। आपके पास जो भी बेस कलर है उससे आप पहले बॉर्डर बना लीजिए और उसके बाद दो रो आप बना लीजिए सीधा और उल्टा करके प्लेन बेस कलर से। और उसके बाद जो मैंने यहाँ पर कलर लगाई है वो ग्रीन कलर है और ग्रीन कलर से जो मैंने यहाँ से स्टार्ट किया वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। आपको इसी को यहाँ से रिपीट करनी है बॉर्डर के बाद। यहाँ पर मैंने अपने दूसरा कलर जो है इसमें ज्वाइन कर ली है। तो पहली सिलाई सीधी साइड से मेरी ग्रीन कलर से पूरी सिलाई जो है सीधा सीधा बनेगी सीधी साइड से। इस तरीके से पहला फंदा हम सीधा बना लेंगे और उसके बाद इसको थोड़ा सा टाइट करके ऐसे सीधा सीधा बनाते हुए पूरी रो कंप्लीट करेंगे लास्ट तक। तो इसी तरीके से आपको बॉर्डर बनाने के बाद यहाँ पर रिपीट करनी है। तो इसको मैं करके फिर आगे दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, पहली सिलाई सीधी तरफ से सीधा सीधा बनाते हुए मैंने कंप्लीट कर दी है। अब आ जाइए रॉन्ग साइड से उल्टी तरफ से दूसरी सिलाई। ये देखिए इसको भी हम पूरा उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। पहला फंदा आपकी बार हम स्लिप कर लेंगे और उसके बाद एक एक करके इस तरीके से पूरी सिलाई रॉन्ग साइड से ऐसे उल्टा उल्टा बनाते हुए लास्ट तक कंप्लीट कर लेंगे।
देखिए इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, दूसरी सिलाई रॉन्ग साइड से मैंने कंप्लीट कर दी है। अब आ जाइए सीधे साइड से तीसरी सिलाई। अब हमें यहाँ पर कलर चेंज करनी है। जो भी कलर आपने बेस कलर रखी है उससे आपको दो सिलाई बनानी है। हर दो रो के बाद यहाँ पर आपको कलर चेंज करनी है। तो देखिए यहाँ पर मैंने लाइट पिंक कलर लगाई है, तो इससे मैं इस तरीके से ज्वाइन कर लेती हूँ ऐसे। तो देखिए इस तरीके से पहला फंदा हमने ये सीधा बना लिया। अब देखिए ये दूसरा फंदा, दूसरा फंदा हम कैसे बनाएंगे, देखिए थोड़ा सा ध्यान से। यहाँ पर भी आपको इसी तरीके से रिपीट करनी है नीचे। तो देखिए ये जो हमारा ये फंदा है, देखिए नीचे ये जो पिंक कलर का ये फंदा है, इसको हम लेंगे इस तरीके से और इसको उल्टे हाथ के सिलाई में ऐसे चढ़ा लेंगे। देखिए ऐसे उठा लेंगे। और उसके बाद ये जो ग्रीन कलर का फंदा हमने नीचे से छोड़ा है इसको ऐसे खोलेंगे। देखिए एक और ये दो, दो फंदे खोल दिए। फिर इसको उल्टे हाथ के सिलाई में ऐसे उठा लेंगे। देखिए जो दो फंदे हमने खोले हैं इनको उठा लेंगे और उसके बाद एक, दो और ये तीन, दो फंदे तो हमारे ग्रीन कलर के, एक फंदा पिंक कलर का। इसको ऐसे लेंगे, ऊन पीछे ही रहेगी और तीनों को एक साथ लेके ऐसे तीन का एक कर देंगे। देखिए ऐसे, ठीक है। उसके बाद देखिए एक फंदा नॉर्मल ऐसे सीधा बनाएंगे ऐसे। फिर देखिए ये जो फंदा है इसको हम यहाँ से उठाएंगे। देखिए जो लाइट कलर का फंदा है, देखिए यहाँ पर इसको उठाएंगे और इसको उल्टे हाथ के सिलाई में ऐसे चढ़ा लेंगे। फिर ग्रीन कलर के फंदे को ऐसे खोलेंगे। देखिए एक और ये दो, और इन दो फंदों को फिर से उल्टे हाथ के सिलाई में ऐसे चढ़ा लेंगे। और ये जो ग्रीन कलर के दो फंदे, एक पिंक कलर का, इनको ऐसे लेंगे सीधा करते हुए ऐसे तीन का एक कर देंगे इस तरीके से घटा के। फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे ऐसे। फिर देखिए यहाँ से फंदे को उठाएंगे, इसको ऐसे उल्टे हाथ के सिलाई में चढ़ा लेंगे और ये जो ग्रीन कलर के फंदे हैं ऐसे खोलेंगे इसको, देखिए ऐसे थोड़ा सा ध्यान से, और इन तीन फंदों को एक साथ लेके ऐसे तीन का एक कर देंगे। देखिए ऐसे। फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे ऐसे। ये जो दो फंदे हैं अब इन दो फंदों को आपको रिपीट करते हुए जानी है। फिर से देखिए ये जो फंदा है, एक फंदा तो हमने सीधा बना दिया, ऐसे उठाया, इसको खोला, तीन फंदे को एक साथ लिया और तीन का एक कर दिया ऐसे। एक फंदा ऐसे सिंपल सीधा बना देंगे, एक फंदा सीधा बना देंगे। उसके बाद देखिए इसको हम ऐसे उठाएंगे, इसमें चढ़ाएंगे, फिर ग्रीन कलर को ऐसे खोल देंगे, इनको ऐसे उल्टे हाथ के सिलाई में चढ़ा के तीन का एक कर देंगे। देखिए ऐसे। फिर से एक फंदा सीधा, उसके बाद देखिए यहाँ से उठाएंगे फंदे को, इसमें लेंगे, इसको खोलेंगे ऐसे ऐसे उल्टे हाथ के सिलाई में इसको चढ़ा के तीन का एक कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से आपकी ये डिज़ाइन आ जाएगी। देखिए ये आ गई। तो इसी तरीके से पूरी रो हम लास्ट तक कंप्लीट कर लेंगे। एक फंदा हम सीधा बनाएंगे और ये जो नेक्स्ट वाला फंदा है इसको ऐसे उठाएंगे, इसमें चढ़ा लेंगे और इसको ग्रीन कलर के फंदे को ऐसे खोल के उल्टे हाथ के सिलाई में ऐसे लेके तीन का एक कर देंगे। देखिए ऐसे। तो इसको पूरा मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने लास्ट तक कंप्लीट कर दी है और लास्ट का फंदा इससे हम सीधा बना देंगे ऐसे। तो देखिए डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधी तरफ से कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए चौथी सिलाई। तो देखिए इस तरीके से पहला फंदा उतार लेंगे और इस तरीके से थोड़ा सा टाइट करके उल्टा उल्टा बनाते हुए रॉन्ग साइड से चौथी सिलाई कंप्लीट करेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से इसको कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, चार सिलाई की ये डिज़ाइन हमारी कंप्लीट हो गई है। फिर से अगर आपको रिपीट करनी है इस डिज़ाइन को तो देखिए यहाँ पर फिर से हम कलर चेंज करेंगे। तो इसके लिए जो भी कलर अपनी ऐड की है उससे आप फिर से दो सिलाई इस तरीके से सीधा उल्टा करते हुए बना लीजिए। देखिए ऐसे पहली सिलाई सीधा, फिर दूसरी सिलाई रॉन्ग साइड से उल्टा करते हुए हम दो सिलाई फिर से बना लेंगे। फिर से मैं आपको स्टार्ट करके बता रही हूँ ताकि आपको रिपीट करने में इसको प्रॉब्लम ना आए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ग्रीन कलर से फिर से दो सिलाई बना ली है सीधा उल्टा करते हुए। अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान से, क्योंकि हमने जो ये डिज़ाइन बनाई है इसके अब जगह हमें चेंज करनी है। तो इसके लिए देखिए क्या करना है, फिर से हमें ये लाइट कलर इसमें लगानी है। जो भी बेस कलर आपकी होगी उससे आपको ऐसे पहला फंदा इससे सीधा बना देंगे और थोड़ा सा इसको टाइट कर देंगे ऐसे। फिर देखिए पहले तो हमने इस वाले फंदे में ये डिज़ाइन डाली थी, इस वाले, अब इस वाले फंदे को हम सीधा बना देंगे ऐसे। तो डिज़ाइन के थर्ड रो में हमने यहाँ पर एक फंदा बनाया, उसके बाद डिज़ाइन डाला है। अब ये फिफ्थ रो, अब हम स्टार्टिंग में दो फंदे बनाएंगे, उसके बाद डिज़ाइन डालेंगे। तो दो फंदे हमने सीधे बना दिए, तीसरे फंदे को इस तरीके से यहाँ से उठाएंगे ऐसे, इसको उल्टे हाथ के सिलाई में लेके, फिर डिज़ाइन वही है, बस थोड़ा सा इसमें स्टार्टिंग में चेंज करना है। इन दो फंदों को एक साथ लेके ऐसे देखिए बना देंगे, फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे ऐसे। फिर देखिए ये जो सेकंड वाला फंदा है इसको हम यहाँ से उठाएंगे, ये देखिए यहाँ से लेंगे, इसमें चढ़ा लेंगे, फिर इनको ऐसे खोल देंगे नीचे से इस तरीके से, और ऐसे चढ़ा के तीन का एक कर देंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। बस इसी को आपको थोड़ा सा ध्यान से बनानी है स्टार्टिंग में फिफ्थ रो को, उसके बाद आगे डिज़ाइन सेम रहेगी। तो इसको मैं कर लेती हूँ। देखिए एक फंदा हमने सीधा बना दिया, उसके बाद यहाँ से देखिए उठाएंगे इसको, इनको खोलेंगे नीचे से ऐसे, इनको ऐसे उठा के तीन का एक कर देंगे। तो ऐसे ही मैं पूरा लास्ट तक कंप्लीट करके फिर आपको लास्ट में दिखाती हूँ। यस, अब देखिए यहाँ पर हमने पहले बनाए, अब इन दोनों के जो है सेंटर में यहाँ पर एक बन जाएगी ऐसे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम लास्ट तक कंप्लीट कर लेंगे और लास्ट के दो फंदे बचेंगे। अब देखिए इसमें हम दो फंदों को ऐसे सीधा बना देंगे, देखिए इस तरीके से। तो ये हमारी डिज़ाइन की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई है। फिर से सिक्स रो उल्टी तरफ से उसे हम उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इन्हीं चार सिलाई को आपको आगे रिपीट करते हुए जानी है, तो आपकी जो डिज़ाइन है कुछ इस तरीके से आ जाएगी और ये रॉन्ग साइड से इसकी लुक कुछ इस तरीके से आती है। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट पर डाल सकते हैं, सभी प्रोजेक्ट पे डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगेगी। तो फिर से अगर आपको ये रिपीट करनी है तो फिर से आपको जो है दो सिलाई ग्रीन कलर से बना लेनी है और उसके बाद जो है एक फंदा यहाँ से सीधा बनाया, उसके बाद इस वाले फंदे को हम डिज़ाइन डालेंगे। तो ऐसे ही फिर से हम इसको रिपीट करते हुए जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको ये वाला डिज़ाइन ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिएगा आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। और कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा आपको ये वाला पैटर्न कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई डिज़ाइन के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you.